तो आईटी सेक्टर में बहुत अच्छा हमें एक्शन देखने को मिला है। जो इन्फोसिस है उसका शेयर प्राइस आठ परसेंट तक ऊपर हमें देखने को मिला है और लगातार स्ट्रक्चर डाउन ट्रेंड था। वन आवर का टाइम फ्रेम में लगा रहा हूँ। अब देखिए डाउन ट्रेंड का स्ट्रक्चर था, फिर ये अपवर्ड में शिफ्ट हो गया। स्विंग ट्रेडिंग के stocks भी हम आपको बताएंगे, बने रहिए। ऐसा मत सोचिए कि हम आपको स्विंग ट्रेडिंग के stocks नहीं बताएंगे, लेकिन थोड़ी सी चर्चा इस पे भी करना जरूरी है, क्योंकि ये stocks अगर हम मिस कर देंगे ना तो बहुत अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगी, क्योंकि ये स्टॉक बहुत अच्छा परफॉर्म करने वाले हैं आईटी सेक्टर के। अब लेकिन एक खेल अगर आप यहाँ पे देखेंगे, मैं वन मिनट करता हूँ और मुझे ये चीज़ चार्ट में दिख गई थी वन आवर के टाइम फ्रेम में। अब ये खेल समझिए, ग्यारह तारीख को कंपनी के नतीजे आए नहीं थे, तीन बज के सत्ताईस मिनट, तीन बज के तीस, मतलब कि मार्केट क्लोजिंग के बाद ही नतीजे आए हैं और यहाँ पे समझिए तीन तीस के पहले ही उठा लिया गया था। तो ये क्या चीज़ है, ये किस तरह की यहाँ पे ऑपरेटर पना हो रहा है, ये मैं समझ नहीं पा रहा हूँ। क्योंकि आप देखिए ना, यहाँ पे किसी को कानों कान खबर नहीं है, उसके बाद भी कैसे किसको ऐसा, मतलब कौन ऐसा भविष्यवाणी कर लिया था कि उसको पता चल गया था कि स्टॉक में नतीजे अच्छे होंगे, भाग जाएगा। यहाँ पे कितना ज़्यादा वॉल्यूम आया देखिए, तीन लाख सोलह हज़ार वॉल्यूम है। यहाँ पे कितना एक लाख तीस हज़ार है, यहाँ पे देखिए इक्यावन हज़ार है। तो लगातार ये तीन मिनट के खेल में आपको दिख रहा है कि कितना ज़्यादा यहाँ पे इसमें पंप आया है, कितना ज़्यादा यहाँ पे बड़ी क्वांटिटी उठाया है। बाकी पूरे दिन तो कोई वॉल्यूम ही नहीं है, यही लास्ट के तीन मिनट में क्या हो गया था ऐसा। तो ये पूरा पूरा खेल ऑपरेटर का है, ये समझ के रखिए। यहाँ पे जो भी आप समझते हैं ना कि पूरा सीक्रेटली रखा जाता है कि नतीजे किसी को पता ही नहीं होते, ऐसा नहीं है। ये कैंडल देख करके तो मुझे नहीं लग रहा है, फर्स्ट कैंडल जितनी वोलेटाइल कैंडल भी नहीं है, ये तो उससे भी वोलेटाइल कैंडल है। लेकिन हम लोग का जो मुद्दा है वो ये नहीं है। अब जो चल रहा है चलने देते हैं, अब इस पे जो इंक्वायरी होगी देखा जाएगा, नहीं होगी कोई बात नहीं। लेकिन अगर आप देखेंगे ना तो इन्फोसिस का चार्ट काफ़ी बेस्ट दिख रहा है, क्योंकि ये एक रेजिस्टेंस के आसपास है। आप देखिए यहाँ पे, ये देखिए, ये एक रेजिस्टेंस के आसपास है, ये पिछले रेजिस्टेंस के आसपास है और उसके आसपास दूसरे भी रेजिस्टेंस बैठे हुए हैं। सोलह सौ छाछठ पे भी रेजिस्टेंस है, सोलह सौ बारह पे भी है और ये उसके ऊपर है उन्नीस सौ के आसपास। तो ये स्टॉक बहुत अच्छा हो जाएगा। बस हम ये चाहते हैं थोड़ा सा कंसोलिडेट कर जाए। यहाँ पे अगर कंसोलिडेट कर जाता है, वहाँ से एक्शन आता है तो ज़रूर हम इसको स्टॉक को पकड़ेंगे और वहाँ से अच्छा रैली हम प्राप्त करेंगे। बाकी विप्रो के नतीजे अच्छे नहीं आए, अगर आप देखेंगे, मैं जल्दी से जल्दी बता देता हूँ। तो सेल्स जो है वो देखेंगे तो सेल्स उतनी अच्छी नहीं आई पिछले क्वार्टर में की तुलना में, पिछले साल की तुलना में भी कम है। बाकी अगर आप ऑपरेटिंग प्रॉफिट देखेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा है, लेकिन साल दर साल कम है। प्रॉफिट देखेंगे नेट प्रॉफिट ओवरऑल तो वो आपको क्वार्टर क्वार्टर ज़्यादा देखने को मिला है, लेकिन साल दर साल कम देखने को मिला है। तो नतीजे मेरे हिसाब से अच्छे नहीं है, लेकिन मार्केट इसको किस वे में लेता है ये मार्केट ही हमें बताएगा। तो चलिए वेट करिए, कल कैसा इसमें ओपनिंग देखता है वो उसके हिसाब से ही डिपेंड करेगा हर चीज़।
अब चलिए शुरू करते हैं स्विंग ट्रेडिंग के stocks देखना। अगर आप यहाँ पे देखेंगे, सबसे पहले नंबर वन पे जो स्टॉक मैंने रखा है वो है रामा स्टील ट्यूब्स। अगर आप इस स्टॉक के चार्ट में देखेंगे तो यहाँ पे एक रेजिस्टेंस एरिया मैंने ड्रॉ करके रखा है, 41 तक एक रेजिस्टेंस है और अगर ये स्टॉक 41.55 पे आता है तो ज़रूर मैं इसको जीटीडी ऑर्डर के थ्रू बाय करूंगा। यहाँ पे मेरा एसएल रहेगा 39 के आसपास, 47.85 का रेजिस्टेंस रहेगा। अब इसका लॉजिक मैं आपको बता चुका हूँ कि यहाँ पे मल्टीपल टाइम जो स्टॉक है वो रेजिस्टेंस फेस किया है। और एक चीज़ और देखिए, डाउन ट्रेंड जो था वो रुक गया है। आप देख रहा है आपको ना कि यहाँ पे लगातार जो ट्रेंड था वो डाउनवर्ड था, आप देखिए डाउनवर्ड था, उसके बाद अभी ट्रेंड अपवर्ड आने वाला है। तो मेरे हिसाब से अगर अप ट्रेंड में हम लोग कैच करेंगे तो बहुत अच्छा फायदा मिलेगा, क्योंकि अगर ये लेवल ब्रेक होता है, ये लेवल ब्रेक होता है तो ये फिर से हायर हाइज का फॉर्मेशन होने लगेगा। बाकी हाँ, टेलीग्राम चैनल पे भी आप चाहे तो ज्वाइन हो सकते हैं, क्योंकि वहाँ पे भी stocks के एनालिसिस हम साझा करते हैं, वहाँ वाले स्टॉक भी बहुत खतरनाक परफॉर्म करते हैं। लर्निंग पर्पस के लिए ज़रूर आप चाहे तो ज्वाइन हो सकते हैं। अब फिलाटेक्स इंडिया दूसरा स्टॉक है, इसमें अगर आप देखेंगे, हाँ लिंक डिस्क्रिप्शन में बता देते हैं। अब फिलाटेक्स इंडिया में देखेंगे तो डेली टाइम फ्रेम लगा है, इसमें भी बाइंग अपॉर्चुनिटी काफ़ी अच्छी दिख रही है, क्योंकि यहाँ पे देखेंगे बड़े प्लेयर्स ने यहाँ उठाया था, फिर अपने ही एरिया में ला करके फिर से यहाँ पे लगातार उन्होंने क्वांटिटी उठाई है, ठीक है। तो यहाँ पे बायर्स का टेंडेंसी ज़्यादा है, पोटेंशियल ज़्यादा है। तो अगर ये स्टॉक 54 के ऊपर निकलता है तो वहाँ पे मेरी बाइंग होगी, दो परसेंट नीचे एसएल रहेगा और पाँच छः परसेंट ऊपर टारगेट रहेगा। अगला स्टॉक है जुपिटर वैगन्स। अब इसमें अगर ये स्टॉक तीन सौ चौंसठ यानी तीन सौ पैंसठ के अराउंड निकलता है, तीन सौ पैंसठ पॉइंट साठ या तीन सौ पैंसठ पॉइंट सत्तर के आसपास आता है, तो वहाँ पे बहुत अच्छा स्टॉक में मोमेंटम फिर से अपसाइड का देखने को मिल सकता है। अब इसका भी लॉजिक सेम है, मल्टीपल टाइम यहाँ पे रिजेक्शन फेस किया है, तो अगर ये रेजिस्टेंस ब्रेक होता है तो स्टॉक बहुत तेजी से ऊपर जा सकता है। अब ये सर्किट वाला स्टॉक है, आपको पता है, अगर सर्किट लगाता है तो 400 तक भी जा सकता है। तो इसमें भी मैं थोड़ा सा क्वांटिटी में रिस्क लूंगा, पाँच परसेंट नीचे एसएल रहेगा और मेरा टारगेट रहेगा इसमें पंद्रह या बीस परसेंट। स्किपर लिमिटेड, अब देखिए इसका चार्ट भी अगर आप देखेंगे तो ये भी काफ़ी बेस्ट चार्ट दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर देखेंगे रेजिस्टेंस ऑलरेडी ब्रेक हो चुका है, ठीक है। अब ये रेजिस्टेंस भी ब्रेक होने वाला है, तो इस वजह से मुझे लग रहा है इस स्टॉक में पोटेंशियल अपसाइड का है। 298.70 तक मेरा टारगेट है, 245 का मेरा असल रहेगा। अगर आप देखेंगे स्किपर का चार्ट पिछले दिन, तो लगातार यहाँ पे असेंडिंग ट्रायंगल का आपको फॉर्मेशन दिख रहा है, क्योंकि अगर आप देखेंगे, आप बस इसको फोकस करिएगा, ये एक आपको दिख रहा है ऊपरी रेंज और ये आपको आते हुए देखने को मिल रहा है नीचे से ट्रेंड लाइन, तो इसे हम असेंडिंग ट्रायंगल कहते हैं। अगर आप इसको पाँच मिनट या पंद्रह मिनट में करेंगे, वहाँ से भी आपको अच्छे से दिख जाएगा कि पिछले दिन की एक्टिविटी हुई क्या थी। तो अगर आप इसको वॉच करेंगे तो आपको दिखेगा ये एक तरह से असेंडिंग ट्रायंगल है, और ये जो रेजिस्टेंस है जहाँ पे बहुत तेजी से गिराया गया था मार्केट को, अगर उसके ऊपर आ जाएगा, यानी कि ये सारे रेजिस्टेंस अगर ब्रेक हो जाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा इसमें मजा आने वाला है, स्टॉक बहुत तेजी से ऊपर जा सकता है। तो मेरे हिसाब से इसी लेवल पे भी एंट्री हो सकती है। इसमें भी एसएल अगर हम रखेंगे तो अराउंड 246 का एसएल रख सकते हैं, और टारगेट मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया है। बाकी आप लोग अपने एनालिसिस ज़रूर करिएगा, रिकमेंडेशन नहीं है, एनालिसिस साझा कर रहा हूँ।
टोरेंट फार्मा नेक्स्ट स्टॉक है, ये स्टॉक भी अच्छा परफॉर्म कर सकता है क्योंकि सारे के सारे ये जो रेजिस्टेंस है ना, ये आपको दिख रहा है फिफ्टीन मिनट पे, ये रेजिस्टेंस की मुझे लगता है ब्रेकआउट होने वाला है। कल के दिन मंडे को ही इसमें ब्रेकआउट दिखने वाला है। हो सकता है स्टॉक ऊपर ही खुल जाए या फिर अगर नीचे खुल के ऊपर क्रॉस होता है तो वहाँ पे बहुत अच्छा सिनेरियो बनेगा। और अगर आप देखेंगे निफ्टी फार्मा भी ऑल टाइम हाई के आसपास है, तो ये स्टॉक मुझे लग रहा है अच्छा परफॉर्म कर सकता है, इसको आप कंसीडर कर सकते हैं। इसमें कंफर्मेशन मुझे ज़्यादा दिख रहा है। पीएनबी की बात करें तो ये जो स्टॉक है 97 पे चल रहा है, मुझे लग रहा है ये स्टॉक में दम है, 120 130 तक ये स्टॉक जा सकता है। तो बस याद रखिए अगर ये रजिस्टेंस सारे के सारे ब्रेक होते हैं तो स्टॉक ऊपर जा सकता है। मार्केट काफ़ी अच्छी चल रही है, निफ्टी ऑल टाइम हाई पे आ चुका है, तो ये स्टॉक भी मुझे लग रहा है काफ़ी बेटर कर सकता है। ठीक है, जब भी आप देखेंगे रेजिस्टेंस ब्रेक करता है तो स्टॉक रुकता नहीं, भागता ही जाता है। जैसे कि एग्जांपल के लिए ये एक रेजिस्टेंस फॉर्म हुआ था, उसके बाद देखिए ब्रेक होते स्टॉक ऊपर भागता गया, तो मुझे लग रहा है ये एक रेजिस्टेंस ये दिख रहा है, इसको भी ब्रेक करने के बाद स्टॉक ऊपर जा सकता है। 120 130 तक भी स्टॉक जा सकता है डेढ़ से दो महीने। तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए, और कोई दूसरे स्टॉक पे डाउट है तो आप स्टॉक का नाम लिख सकते हैं, उसकी एनालिसिस मैं साझा कर दूंगा वीडियो बना करके। और टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन करिए, वहाँ पे भी मैं ऑलमोस्ट तीन से चार चार्ट शेयर कर चुका हूँ, तो जा करके आप चाहे तो वॉच कर सकते हैं। जो भी वहाँ पे stocks हैं उनके एनालिसिस मैंने किस प्रकार से की है, चार्ट आप वहाँ पर मैंने शेयर किया, देख सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं हमारे और लाइक करिए वीडियो को। इस वीडियो में हम चालीस लाइक का टारगेट रख रहे हैं। मुझे पता है आप लोग पूरा नहीं करेंगे क्योंकि आ, बस नहीं करेंगे इतना मुझे पता है। अगर चालीस लाइक इसमें आ जाते हैं तो मैं बड़ा आश्चर्यचकित हो जाऊंगा, देखते हैं क्या होता है।